नमस्कार। पत्नी, तुम्हें जरा भी तमीज़ नहीं है कि मैं घंटों से बके जा रही हूँ, तुम उबासी ले रहे हो। पति, मैं उबासी नहीं ले रहा, बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। कस्टमर, अगर मैं आज चेक जमा करूँ तो वो कब क्लियर होगा? क्लर्क, तीन दिन में। कस्टमर, मेरा चेक तो सामने वाली बैंक का है, दोनों बैंक आमने सामने हैं, फिर भी इतना समय क्यों? Clerk, sir procedure to follow करना पड़ता है ना। सोचो आप कहीं जा रहे हो और बाजू में ही शमशान है, अगर आप शमशान के बाहर ही मर गए तो आपको पहले घर ले कर जाएंगे या वहीं निपटा देंगे? कस्टमर बेहोश। शादी में सबसे बड़ा धोखा तो तब होता है जब गाय के गुण बताकर दूल्हे को शेरनी थमा दी जाती है। शराबी और सांप जितने मर्जी टेढ़े मेढ़े चलें, अपने घर में वो सीधे ही घुसते हैं। पत्नी, खिचड़ी बनाऊं या पुलाव? पति, तू पहले बना ले फिर नाम रखेंगे। लड़की, छी छी, कैसा ज़माना आ गया है, वो देखो एक लड़का दूसरे लड़के को फ्लाइंग किस दे रहा है। लड़का, पगली वो फ्लाइंग किस नहीं है, वो लड़का अपने दोस्त से बीड़ी मांग रहा है। इतनी रिसर्च करने के बाद भी कोई ये नहीं पता लगा पाया कि रिश्तेदारों से चाय के लिए पूछो तो बस आधा कप ही क्यों बोलते हैं। आदमी कितना भी व्यस्त रहता हो, मगर बाजू से जाती हुई खूबसूरत लड़की को देखने के लिए वो टाइम निकाल ही लेता है। इसे बोलते हैं इंसानियत। निन्यानवे परसेंट लड़कियां कभी अपनी गलती नहीं मानती, बाकी रही एक परसेंट गलती मानकर आधे घंटे बाद कह देती हैं कि गलती वैसे तुम्हारी ही थी। मच्छर का बच्चा पहली बार उड़ा, जब वापस आया तो बाप ने पूछा कैसा लगा उड़कर? मच्छर का बच्चा बोला बहुत अच्छा, जहाँ भी गया लोग तालियां बजा रहे थे।
क्लास में नैतिक शिक्षा के पाठ के दौरान बच्चों को चोरी करना बुरी बात है, यह समझाने के बाद टीचर ने पूछा, अच्छा बताओ, यदि मैं किसी आदमी की जेब से उसे बताए बिना रुपए निकाल लेती हूँ तो मैं क्या कहलाऊंगी? एक बच्चे ने हाथ उठाकर बताया, उस आदमी की बीवी।